हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra Trading में। डेस इन्वेस्टर हम लोग जिस कंपनी के ऊपर चर्चा करने वाले हैं ट्रेस फर्स्ट टाइम डिस्कस करेंगे इसको, Om Infra Ltd है। कल आप लोगों में से ही किसी ने यूट्यूब पे पूछ रखा था तो मैं कहा कि आज इसको समझते हैं। और मैंने आप लोगों को बताया था कि आप लोगों को जो भी कंपनियों के आप चाहते हैं उसका एनालिसिस आप यहाँ पे बता सकते हैं। उसमें से जिसकी मेरे को कंडीशंस थोड़ी ठीक लगी उनको मैं डिस्कस कर लूँगा, या जिसमें कुछ समझाने के लिए अच्छा पॉइंट मिलता है उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आप अभी भी इसको जाके देख सकते हैं और इसके अंदर अपने कमेंट्स भी बता सकते हैं। अगर आपको किसी पर्सनल शेयर पे भी चाहिए तो आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम पे या यूट्यूब पे, वहाँ पे भी अपने रिकमेंडेशन बता सकते हैं कि सर इसके बारे में बता दीजिए, और फिर हम लोग उसको भी डिस्कस कर लेंगे। जिन लोगों ने यूट्यूब पे ज्वाइन कर रखा है उनका बहुत बहुत thank you. जिन लोगों ने टेलीग्राम पे ज्वाइन कर रखा है उनका भी बहुत बहुत thank you. आप लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, वहाँ वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। ट्रेस क्वार्टर थ्री के नतीजे आने वाले हैं तो सब्सक्राइब जरूर करके रखिए ताकि आपसे कोई भी मिस नहीं हो वीडियो। अभी हम लोग इसको समझते हैं कि इसके नतीजे कैसे आए। तो Om Infra Ltd जो है वो फोर्टी नाइन रुपीज़ फिफ्टीन पैसे के अराउंड ट्रेड कर रहा है। बहुत बेहतरीन मूवमेंट रही है मेरे ख्याल से, इसीलिए लोगों के नज़र में आया है शेयर। फरवरी सेवनटीन को इसके अर्निंग रिजल्ट्स आने हैं। अर्निंग पर शेयर 2.65 की है। मार्केट कैपिटल बहुत कम दिख रही है इसकी, 3.98 मतलब 400 करोड़ 350 करोड़ के आसपास की इसकी मार्केट कैपिटल है। अभी देखते हैं इसको, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Homebuilding का काम करती है, Consumer Durables में आ जाती है। थोड़ा बहुत डिविडेंड यील्ड जो दिया था ट्वेल्व मंथ का उसका बेसिक यहाँ पे मेंशन है 0.81%, प्राइस अर्निंग रेशियो 15.6 चल रहा है। तो यहाँ पे कंडीशंस में कोई दिक्कत तो नहीं है, बस एक मार्केट कैपिटल वाला कौन नज़र आता है। अभी इसको समझ, ओ भाई साहब ये तो 115% तक का रिटर्न दिया है ट्रेस एक साल में, और ये रैली जो है बत्तीस तीस रुपये से बनी हुई है और ये 50 तक पहुँच गई है। तो ये अभी तो क्लियरली इन्वेस्टमेंट मतलब अभी ट्रेडिंग पर्पज़ या लॉन्ग टर्म पर्पज़ से बाई करने की कंडीशन में तो इतना नज़र नहीं आता है, क्योंकि ऑलरेडी अभी बहुत ऊपर भाग रखा है। पर इसकी क्योंकि financial condition समझने का आप लोग बता रहे थे कि इसके बारे में बताइए सर, तो अभी हम लोग इसी को जानने वाले हैं। तो ट्रेस यहाँ पे देखिए, हाँ इसकी market capital trace Indian rupees में 473 करोड़ की आ जाती है। वही मतलब अभी भी काफ़ी कम है, हाफ कम है। अगर हम लोग थाउजेंड के अराउंड का करें तब भी बहुत कम अभी इसकी मार्केट कैपिटल नज़र आती है। बाकी इसकी बुक वैल्यू की बात करें तो 66.5 आ जाता है। इसका मतलब है ट्रेस की आपको एक थोड़ा सही रेंज में अभी भी देखने को मिल जाता है, पर अब शेयर काफ़ी भाग गया है, उन्नीस रुपये से देखिए बहुत ऊपर आ गया है। बाकी इसका ऑल टाइम हाई प्राइस बोलें तो एक सौ नौ रुपये तक गया है, पर उसकी होल्डिंग भी 71.7% है, तो एक अच्छी होल्डिंग्स है। और ट्रेस कंपनी फाइनेंशियली भी बहुत बेहतरीन दिख रही है, कोई यहाँ पे दिक्कत नज़र नहीं आ रही है। बारह महीने की परफॉर्मेंस जो रही है उस पर बात कर रहा हूँ मैं, बारह महीने की परफॉर्मेंस अच्छा है, क्वार्टर वाइज नतीजे अच्छे हैं, काम आ जाता है इसका एक तरीके से ट्रेस वही बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्शन का है, डैम का भी यहाँ पे मेंशन कर रखा है, तो इस टाइप का काम है इसका। बाकी रिटर्न ऑन एसेट जो दिया है वो 0.97, कंपनी का फेस वैल्यू वन है, तो कितना भी शेयर ऊपर चला जाए, इसका प्राइस हज़ार हो जाए अगर फ्यूचर में कभी, तब भी ये शेयर स्प्लिट नहीं होता हुआ दिखाई देगा। बाकी जिस फील्ड में ट्रेस है कंडीशन वाइज देखा जाए तो अभी देखिए स्लोली स्टडली ग्रो कर रही है कंपनी, कंपनी का डेप्ट भी होगा अगर हम लोग देखें, क्योंकि इस तरीके की बारह महीने की परफॉर्मेंस अच्छी है, क्वार्टर वाइज नतीजे अच्छे हैं, मार्केट कैपिटल कम है, पर तो जाहिर सी बात है अभी एक तरीके से ग्रोथ हो रही है धीरे धीरे। अब चलिए प्रो कॉन्स जान लेते हैं इसका। तो ट्रेस आपको दिखेगा कि जो अगले नतीजे आने वाले हैं कंपनी के वो बताए जा रहे हैं क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स अच्छे आएंगे। बाकी इसका बुक वैल्यू के काफ़ी आपको सही रेंज में, जैसे कि मैंने आपको बताया, देखिए सिक्सटी सिक्स बुक वैल्यू है तो आप पचास रुपये के अराउंड मिल रहा है, तो सही रेंज है। बाकी हेल्थी डिविडेंड पे आउट भी मेंशन किया है, पर इतना भी हेल्थी नहीं है, ट्रेस ट्वेंटी वन परसेंट का ही रहा है। पर यहाँ पे कॉस्ट में देखा जाए तो इसके अभी भी कॉस्ट वही चीज़ें हैं ट्रेस। अभी कंपनी देखिए जब ग्रोथ कर रही है तो कुछ चीज़ें तो ख़राब रहेंगी, जैसे अभी कंपनी बोरोइंग मतलब पैसा एक तरीके से ज़्यादा इसने बोरो कर रखा है, फिर थोड़े डेप्टर डेज इसके हाई दिख रहे हैं, लाइबिलिटीज़ के नंबर भी थोड़े फैक्टर में आ जाते हैं, तो ये चीज़ों का कॉन्स रहता है। पर परफॉर्मेंस जिस तरीके की दिख रही है ट्रेस कंपनी में, अगर इस टाइप की बनाए रखा तो बेहतरीन रहेगा, क्योंकि देखिए पंद्रह करोड़ का प्रॉफिट बना था और ऐसा बहुत पहले हुआ था, मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी का हुआ था, तो ये एक अच्छी चीज़ है। प्रॉफिट लॉस बुक में भी कंपनी प्लस में ही चल रही है। पर एक चीज़ आपको मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ ट्रेस, वो आपको ये दिखेगा कि इसका ऐसा नहीं है कि इसके प्रॉफिट में ग्रोथ हुआ है। दो हज़ार छह से आपको डाटा दिख जाएगा, चौबीस, दो हज़ार छः में भी इसका बाईस करोड़ के अराउंड प्रॉफिट था, और अभी भी मतलब इसमें बहुत सी कंपनियों में आपने देखा होगा कि उसमें ग्रोथ होता है, मतलब पाँच करोड़ तीन करोड़, यहाँ पे वैसा नहीं है कि इसमें ग्रोथ है, और ना तो और कहीं ना कहीं तो कम भी आ गया है। दो हज़ार छः से भी कम प्रॉफिट बना है अभी जो पिछला बीता है, तो ये भी चीज़ रही है। तो इस तरीके से देखा जाए ट्रेस तो प्लस में है नंबर, ये बहुत अच्छी बात है। पर वही है कि अभी भी बोरोइंग्स है, अब कंपनियां हैं, बोरोइंग्स तो होनी ही है। तो अभी इसकी बोरोइंग्स की बात करें तो वो हंड्रेड करोड़ के अराउंड की बन रही है। बाकी इसका कैश फ्लो अच्छा आ रहा है, रेशियोज, रेशियोज में ट्रेस डेप्टर डेज जाहिर सी बात है हाईज है। बाकी इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न्स भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि अच्छी खासी होल्डिंग्स प्रमोटर के पास है। तो इस टाइप की इसकी कंडीशन है। चार्ट पे बात कर लेते हैं ट्रेस, तो चार्ट पे दिखेगा आपको अभी जो ख़रीदने का है वो तो काफ़ी बिलो आ जाता है क्योंकि ऑलरेडी शेयर भाग रखा है और भागते हुए शेयर में टांग अड़ाएंगे तो गिरेंगे बहुत गंदा। तो इसलिए जब ये आपको वापस सही रेंज में देखने को मिले तो आप इसको, पर फाइनेंशियली अच्छी है तो जो लोग ऐसे ख़रीदना भी चाहते हैं वो भी एक बार प्रॉफिट बुकिंग आती है तो डिप में भी जा सकते हैं। पर मैं तो अच्छी रेंज ही बताना चाहूँगा आपको, जो अच्छी रेंज अभी फ़िलहाल नज़र आती है तो मैंने वो यहाँ पे मेंशन कर दिया है। आपको जो ख़रीदने की रेंज दिख रही है वो मैं यहाँ पे मेंशन कर दिया है। आपको ये जो रेंज दिख रही है ट्रेस वो है thirty four rupees seventy five से thirty seven rupees fifty five पैसे के अराउंड की। जो लोग पहले से बाई करके रखे हैं वो आगे के अगर target जाना चाह जानना चाहते हैं तो वो सबसे पहले आ जाएगा हम लोगों को अभी fifty one rupees forty five. यही परफॉर्मेंस रही तो अगले हफ्ते के दूसरे तीसरे दिन ही हो जाएगा। अगला हफ्ता ट्रेस मतलब दो दिन बाद तो ये हो जाएगा। उसके बाद फिफ्टी सिक्स का target अगर और परफॉर्म किया और ऊपर आया तो ये हम लोगों को देखने को मिल जाएगा सिक्सटी फाइव रुपीज़ के अराउंड का target. तो ये टारगेट्स हैं, मैंने मेंशन कर दिए हैं और जो लोग इसमें पहले से बाई करके चल रहे हैं वो इसको समझ सकते हैं। जो लोग नए खरीदने की सोच रहे हैं वो कौन सी रेंज में जा सकते हैं वो भी मैंने यहाँ पे बता दिया। तो यही था ट्रेस ये शेयर, क्योंकि मार्केट कैपिटल इसकी कम है तो प्राइस मैनिपुलेट भी किया जा सकता है, तो उसको ध्यान में रखते हुए ही इन्वेस्टमेंट करिएगा। जब तक जब आपको सही रेंज में मिले तभी करिएगा। Thanks for watching this video.